जय कल्कि जय जगतपते पद्मापति जय रमापति। बोली श्री कल्कि नारायण भगवान की जय। चलिए इस वीडियो में हम जानने जा रहे हैं जो कल्कि भक्त हैं उनका दिनचर्या कैसा होना चाहिए और अब से जो दिनचर्या है वो आपको कैसे रखना है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको छः बजे बिल्कुल अर्ली इन द मॉर्निंग उठना है। हाँ, छः बजे आपको बिस्तर छोड़ देना है और छः बजे आपको उठना है। और आप क्या करिए वहाँ पर फिर देखिए, सबसे पहले आपको धरती माता के पैर छूने हैं और ग्यारह बार Kalki Mahamantra करना है। कौन सा? जय कल्कि जय जगतपति पद्मापति जय रमापति। उसके बाद फिर आप फ्रेश होइए, है ना, ब्रश करिए, नहाइए फटाफट, और उसके बाद फिर आप मंदिर में अपने आ जाइए जहाँ आपका पूजा स्थान है। वहाँ पर आप कान्हा जी की सेवा करेंगे। आप जो कान्हा जी हैं वो साक्षात हमारे कल्कि भगवान हैं। तो जो आपके यहाँ पर कान्हा जी हैं या फिर कल्कि भगवान का चित्र है, फ़ोटो है, तो आप वहाँ पर पूजा करना शुरू करेंगे। सबसे पहले आप कान्हा जी को स्नान कराएंगे। स्नान कराने के बाद फिर उनको चंदन लगाएंगे। चंदन लगाने के बाद फिर उनको तुलसी अर्पण करेंगे, फूल अर्पण करेंगे। उसके बाद भोग की तैयारी करेंगे, है ना, और फिर उनको आरती करेंगे। आरती कौन सी? कल्कि जी वाली, कल्कि भगवान महाराज की जो आरती है ना, वो आरती अगर आपके पास नहीं है तो आप मुझे बता सकते हैं कमेंट में, तो आपको भेज दी जाएगी। तो कृष्ण भगवान को कल्कि भगवान की जो आरती है वो सुनानी है। उसके बाद समापन करते हुए ग्यारह बार Kalki Mahamantra या ट्वेंटी वन टाइम इक्कीस बार, और फिर उनको भोग लगाना है। और भोग लगाने के बाद अपना जो आचमन करके प्रभु को जल दिखा के और फिर पूजा समापन करना है। अब जो पूजा का जो जल है, जो लोटा है, उसको हम लेके चलते हैं तुलसी माता के यहाँ पर। तुलसी माता और नारायण का एक प्रसंग आता है, जो प्रसंग है वो गुप्त है, वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए, नारायण ने तुलसी माता को वचन दे रखा है कि जिस युग में जो भी नारायण का नाम होगा वो नाम लेते हुए तुलसी माता को हम जल अर्पण करते हैं, चढ़ाते हैं सूर्य नारायण को दिखाते हुए, तो तुलसी माता कृपा के फाटक खोल देंगे। बिल्कुल। तो आज नारायण का नाम क्या है? जय कल्कि जय जगतपते पद्मापति जय रमापति। कल नारायण का नाम क्या था? कृष्ण। परसों जो नारायण का नाम क्या था? रामचंद्र जी। और, और उसके पहले क्या था? श्रीमन नारायण। तो आज कल्कि भगवान का जो नाम है जय कल्कि जय जगतपते पद्मापति जय रमापति, ये हम ग्यारह बार जाप करते हुए तुलसी माता को जल चढ़ाते हैं, तुलसी माता कृपा के फाटक खोल देंगे। बिल्कुल। तो ये गुप्त प्रसंग है जो कि आपको मैंने व्यक्त किया, तो आप इसका पालन कीजिए। फिर तुलसी माता जो कि आपके द्वार पर हैं, वहाँ पर ऐसा होगा कि फिर कुछ भी भूत पिशाच जो डेविल शक्ति हैं, जो नेगेटिव एनर्जी है, वो एंटर तक नहीं होगी। माता रानी प्रसन्न होंगी, क्योंकि जो नारायण है ना, नारायण का जो जिस युग में जो नाम रहता है उस युग के नाम से तुलसी माता अधिक प्रसन्न होती हैं। तो कल्कि नाम उनको सुनाइए। उसके बाद आप खाना खाने के लिए बैठ रहे हैं तो एक निवाला तोड़ के प्रभु को रखिए और ग्यारह बार Kalki Mahamantra जाप करिए। तो जो आपका भोजन है ना वो प्रसाद बन जाएगा और फिर आप वो प्रसाद पाइए, ठीक है। तो जितने टाइम आप खा रहे हैं, दोपहर में लंच कर रहे हैं या शाम को इवनिंग में नाइट में खा रहे हैं, तो हर बार पहले प्रभु को हमको ऐसे एक निवाला तोड़ के प्रभु को ध्यान करना है और ग्यारह बार Kalki Mahamantra करना है और फिर आपको पाना है, तो वो पूरा खाना प्रसाद बन जाएगा, ठीक है। अब देखिए भगवान कल्कि से प्रेम कैसे हो। प्रेम के लिए चार स्टेप्स हैं हमारे पास। सबसे पहले हमने जो मूर्ति पूजा की है, जो अभी जो कान्हा जी को, ये नवधा भक्ति में आता है। तो सबसे पहले मूर्ति पूजा होती है प्रभु की। तो मूर्ति पूजा आपने कान्हा जी की कर ली, नहीं है तो आपने फ़ोटो की कर ली, तो ये उसी में आता है। तो सबसे पहले हमारा क्या हो गया, मूर्ति पूजा। दूसरा होता है जाप। जाप में आप सुमरन करें, Kalki Mahamantra जाप करें, माला करें। वैसे गुरुजी ने तो बीस माला बताई हैं पर डे की, लेकिन आप पाँच या दस या बारह या सोलह या बीस कर सकते हैं। और सुमरन करें। सुमरन में चलते फिरते, उठते बैठते, आते जाते, मतलब कुछ भी काम कर रहे हैं आप, जय कल्कि जय जगतपते पद्मापति जय रमापति Kalki Mahamantra का नाम जाप ये शुरू करें, आरंभ करें। और इसी नाम जाप को आप बहुत डिफरेंट डिफरेंट धुन में आ, सुन सकते हैं और गा सकते हैं। तो जो धुन है उसकी मैंने लिंक नीचे दी है आपको, तो आप वहाँ पर जाके विज़िट कर सकते हैं। इसी में आता है हमारा भजन। तो जाप, सुमरन, कीर्तन, भजन, ये दूसरा स्टेप्स है जो कि हमने पहले देखा था मूर्ति पूजा। दूसरा क्या है, प्रेम बढ़ाने के लिए जाप। जाप में सुमरन, भजन, कीर्तन, ज़्यादा से ज़्यादा भजन गाएं हम या भजन सुनें और इसका श्रवण करें। और तीसरा जो आता है हमारा साहित्य का अध्ययन, जो हमारे गुरु से हमको साहित्य मिला है। तो जैसे गुरुवर लक्ष्मी नारायण जी महाराज ने चार किताबें हैं उनकी, एक कल्कि वचनामृत, एक कल्कि दर्शन और कल्कि दिग्विजय नाटक और कल्कि भजन। तो ये चार हैं। तो चार में से आपको कोई भी एक ले लेना है और प्रतिदिन एक या दो पेज पढ़ना है, या भगवत गीता का जो अध्याय है उनका एक दो पाठ या एक दो पेज पढ़ना है। तो ये प्रतिदिन साहित्य का अध्ययन होना चाहिए भगवान कल्कि नारायण के प्रेम के लिए। चौथा हमारे लिए क्या है, सत्संग। सत्संग हम सुने जो हमारे मंडल के सदस्य हैं उनका, और या फिर हम सत्संग करें। तो प्रतिदिन हम सत्संग करें, एक मिनट, दो मिनट, पाँच मिनट या दस मिनट का, या फिर हम सुनें। तो इससे क्या होता है, हमको हमारे प्रभु में और आस्था दृढ़ होती है, आस्था बढ़ती है। तो जो मैंने चार स्टेप्स बताए वो आपको ज़रूर फॉलो करने हैं प्रतिदिन। पहला क्या है, मूर्ति पूजा, जो आपको पहले से करना ही है। दूसरा आपको क्या है, जाप, सुमरन, कीर्तन, भजन, ये बिल्कुल बहुत ज़ोर शोर से करना है प्रतिदिन। और तीसरा मैंने बताया साहित्य का अध्ययन, भगवत पठन या राम चौपाई या रामचरितमानस, मतलब हमारा एक दो पेज, तीन पेज, मतलब दस या पंद्रह मिनट या आधे घंटे का साहित्य का अध्ययन होना ही चाहिए। और उसके बाद सत्संग सुनना है, श्रवण करना है, जो यूट्यूब पर है। प्रेमानंद महाराज जी के भी आप सत्संग सुनते हैं तो वो भी सुनिए, बहुत ही अच्छे अच्छे हैं, लेटेस्ट वाले जितने हैं वो आप सुनिए, तो आपका और भक्ति में मन लगेगा और भक्ति में आप आगे जाएंगे। नेक्स्ट जो हमारी दिनचर्या आती है उसमें ये है कि देखिए, मैंने ये बताया कि आपको जितने भी टाइम आप खाना खा रहे हैं उसके पहले तो आपको महामंत्र करना है। जैसे आप रात को सोने जा रहे हैं तो सोने जा रहे हैं तो उसके पहले ग्यारह बार Kalki Mahamantra और फिर उसके बाद आप सोने को जाइए। ग्यारह या इक्कीस बार करें Kalki Mahamantra और फिर आप आ, सोने चले जाएं। जैसे आप घर के बाहर जा रहे हैं कहीं भी तो ग्यारह बार या इक्कीस बार, मतलब अपन को दिनचर्या में Kalki Mahamantra नाम जाप से अपन को जुड़ना है। मतलब दिनचर्या में प्रभु की भक्ति शामिल करनी है, अलग से भगवान को टाइम नहीं निकालना है। आपको दिनचर्या में ही अपने काम काजों में ही अपने भगवान की भक्ति को शामिल करना है। बिल्कुल। आप देखिए जो नेक्स्ट स्टेप है हमारा दिनचर्या में, आवश्यकता अनुसार जीवन आपको आज से शुरू कर देना है। बिल्कुल जितनी जो आपकी आवश्यकता है उस आवश्यकता अनुसार आप जीवन शुरू कर देते हैं जीना, तो आपका बहुत सारा टाइम बच जाएगा, एनर्जी बच जाएगी, है ना, आपका पैसा बच जाएगा। जैसे आपको जितने, जैसे आपके पास दस जोड़ी कपड़े हैं तो अब जितनी आवश्यकता है, एक या दो जोड़ी या तीन जोड़ी, उतनी आवश्यकता अनुसार आप पहनावा करें तो आपका समय बच जाएगा। दिखावटी आपका बहुत सी चीज़ें मैनेज हो जाएंगी आपकी। खान पान जो है, उठना बैठना है, रिश्तेदारों में घूमना है आपका, और बहुत सारा आपका जो टाइम जहाँ नष्ट हो रहा है आपका, जहाँ अननेसेसरी, तो आप आवश्यकता अनुसार अपने जीवन को लाएं। जितना ज़्यादा आवश्यकता हो, जितना ज़्यादा आवश्यकता हो उतना मोबाइल ऑपरेट करें, जितना ज़्यादा हो आप वहाँ पर ट्रैवल करें आवश्यकता अनुसार, मतलब जितनी आवश्यकता हो, ठीक है। अब दूसरा इसके विपरीत क्या है, इच्छा। इच्छा अनुसार जो जीवन अभी तक आप जी रहे हैं ना, क्योंकि वो आप ख़त्म कर दें पूरी तरह से टोटली, क्योंकि अब समय नहीं है कि हम इच्छा अनुसार अपना जीवन करें, क्योंकि हमने इच्छाएं पाल रखी थी, यहाँ जाना है, ये करना है, वो करना है, ये पहनना है, ये खाना है, वो करना है, नहीं। इसमें हमारा पूरा दिनचर्या का समय नष्ट होता है, एनर्जी नष्ट होती है, बर्बाद होती है, और हमारा पैसा और तन मन धन सब पूरा सांसारिक चीज़ों में इन्वॉल्व होता है। तो सबसे पहले इच्छाओं वाला जो जीवन है, इच्छाओं वाला जो अभी तक का हमने लाइफ स्पेंड की है, उसको समापन कर दें। आवश्यकता अनुसार अपने जीवन को लाएं। जितनी ज़्यादा जो भी आप एक्टिविटी कर रहे हैं अपने जीवन में, दिनचर्या में, बिल्कुल आवश्यकता अनुसार, जितनी ज़रूरत अनुसार, ज़रूरत अनुसार खाएं, ज़रूरत अनुसार पहनावा हो, ज़रूरत अनुसार अपना जाना हो घर के बाहर, नहीं है बिल्कुल आप घर में रहें, अपना सुमरन कीर्तन भजन करें। बिल्कुल। नेक्स्ट हम चलते हैं। देखिए सतयुग महाराज है ना जो, उनको हमको घर में विराजमान करने हैं। कैसे होंगे सतयुग महाराज? सात्विक, शाकाहार, सदाचार, सत्य बोलना, सत्य आचरण, सत्य धर्म पर चलना। तो सतयुग महाराज को हमको घर में लाना है तो हमको पालन करना पड़ेगा, हमको अनुसरण करना पड़ेगा, हमको अपने आप को ढालना होगा सतयुगी तौर पर, ठीक है। और कलयुग महा जो महाराज है उनको घर से निकाल फेंकना है बुरी तरह से। क्या जो आलस्य है, दिन भर हम सोते हैं वो छोड़ना है, आठ नौ बजे तक जो हम सो रहे हैं वो छोड़ना है, बिल्कुल पाँच या छः बजे आप उठ जाएं, है ना। जो कलयुग के जितने आचरण हैं, कभी भी खा लिया, कहीं भी चले गए, नहीं, टाइम से अपना मैनेजमेंट होना चाहिए। कलयुग महाराज हैं उनको निकाल फेंकना है आपको। कैसे? जो भी बुरी चीज़ है आपकी लाइफ में, आपकी दिनचर्या में, आप टाइम को बर्बाद कर रहे हैं, मोबाइल को अननेसेसरी ऑपरेट कर रहे हैं, किसी से भी घंटों बात कर रहे हैं, अननेसेसरी टॉपिक्स को आप पॉलिटिक्स और बात विवाद प्रपंच और ये जितनी भी सब चीज़ें चल रही हैं जो आपके गोल से विरुद्ध हैं, जो आपके गोल से विपरीत हैं, अपोजिट हैं। आपका गोल क्या है? भगवान प्राप्ति, सतयुग में जाना, भगवान के दर्शन और भक्ति करना और सतयुगी आचरण को अपनाना। तो आपका जो गोल है उसको आपको देखना है और बाकी जितनी आप सब चीज़ कर रहे हैं वो आपकी कलयुगी हैं, तो उन सबको निकाल फेंकना है, उनसे आपको भागना है। तो जब तक आप कलयुग महाराज को निकाल बाहर नहीं फेंकोगे तब तक आपका मन नहीं रहेगा भक्ति में, भजन में और सतयुग आचरण में। तो सतयुग महाराज विराजमान नहीं होंगे। तो आपके ऊपर है जितना ज़्यादा आप कलयुगी आचरण छोड़ सकें और सतयुग महाराज को विराजमान करें। तो देखिए, इसके लिए सबसे अच्छा है हमने जो दिनचर्या में 24 घंटे होते हैं तो उसके लिए क्या है, हमको 6 घंटे हमारी भक्ति को देने हैं सबसे पहले। बिल्कुल टाइम डिस्ट्रीब्यूट कर लें आप अपना, 6 घंटे हमें भक्ति को देने हैं बिल्कुल। उसमें सुमरन, कीर्तन, भजन, नाम जाप, माला जाप, चलते फिरते जाप, मन नहीं लग रहा तो आप धुन में गाएं, है ना। जो मोबाइल में मंत्र चल रहा है तो उसी मोबाइल के साथ ही गुनगुनाएं, है ना। जैसे जय कल्कि जय जगतपते पद्मापति जय रमापति, तो उसको मंत्र जो चल रहा है मोबाइल में तो मोबाइल के साथ ही आप गुनगुनाएं और ये मंत्र को सुने, भजनों को सुने, है ना, और श्रवण करें हमारे जो साहित्य है उनको। तो छः घंटे आपकी प्रतिदिन भक्ति होनी चाहिए, छः घंटे, ठीक है। अब छः घंटे आपका क्या होना चाहिए परिवार के लिए। परिवार के लिए वही हमने बोला, नहाना, खाना, फ्रेश होना, घर से कुछ सामान लेने के लिए बाहर जाना आना, थोड़ा सा टाइम स्पेंड करना। तो छः घंटे जो है वो परिवार के लिए आपके होंगे। इसमें आपका खाना पीना सब जो आ जाएगा, ठीक है। और छः घंटे आपको फिर क्या देना है, मैंने सोने के लिए बताया आपको। छः घंटे आपको सोना है, स्लीपिंग करनी है, इससे ज़्यादा नहीं, इससे कम नहीं। छः घंटे पर्याप्त है, टोटल प्रॉपर है। छः घंटे आपको अपना काम करना है, जॉब, प्रोफेशन जो भी है आपका, बिल्कुल। क्यों? क्योंकि इससे ज़्यादा अगर आप टाइम स्पेंड करोगे तो फिर बाकी का आप भक्ति को नहीं दे पाओगे, बाकी आप परिवार को नहीं दे पाओगे, या बाकी आप सोने को नहीं दे पाओगे। तो जो मैंने टाइम बताया है उसके अनुसार आप अपना दिनचर्या शुरू करें, जीवन यापन करें। छः घंटे मतलब काम को छः घंटे, उससे ज़्यादा ना उससे कम। इतने में आप जितना भी आवश्यकता अनुसार जितना आपको पैसा चाहिए है उतना ही आप कमाएं। कोई ज़रूरत नहीं है हमको पैसा कलेक्ट करने की, अपना भंडारा भरने की, अपना गोडाउन भरने की, अपने नोटों की गड्डी इकट्ठी करने की, गोदरेज फिल करने की। कल्कि जी आ गए हैं, कल्कि जी को आप ऐसे हाथ खड़े करके सब छोड़ दो। बिल्कुल मैंने कहा छोड़ दो मतलब छोड़ दो, प्रभु ने कहा है मतलब छोड़ दो मतलब छोड़ दो। जितनी आवश्यकता है उसके अनुसार आप पैसे कमाएं, पाँच या छः घंटे काम करें, और जो मैंने टाइम डिस्ट्रीब्यूट बताया है उसके अनुसार आप टाइम फॉलो करेंगे तो आपका सब कुछ हो जाएगा। बिल्कुल देखिए, त्याग और वैराग्य जो है वो सबसे इम्पॉर्टेंट है भक्ति लाइफ में और हमारी भगवान प्राप्ति में। त्याग और वैराग्य जो मोड है, इस मोड को अपने जीवन में लाएं। त्याग क्या है? जो आपके अंदर बुरी हैबिट्स हैं, जैसे घंटों मोबाइल चलाना, घंटों टाइम पास करना, मतलब जो भी आपकी बुरी हैबिट्स हैं उनको त्याग के मोड पर लाएं, धीरे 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 धीरे। जैसे आप ज़्यादा खाना खाते हैं, छः रोटी खाते हैं तो धीरे धीरे पाँच पे लाएँ, है ना। आप कुछ और, जैसे कुछ और खाते हैं, ऑयली ज़्यादा चीज़ें खाते हैं तो उसको त्याग पर लाएँ, थोड़ा कम करें, थोड़ा कम करें। मतलब जो भी आपकी हैबिट्स हैं, जो भी आपकी दिनचर्या में गलत चीज़ है, गलत कुछ भी चीज़ है, उसको आप त्याग पर लाएँ। तो ये होता है त्याग। जब तक त्याग नहीं होगा तब तक भक्ति में रस नहीं आएगा, भगवान में मन नहीं लगेगा। और नाम जब आप कर ही रहे हैं तो भगवान आपका सपोर्ट करेंगे उस त्याग करने में। और जो भी आप त्याग करेंगे वो आपके लिए बहुत ही फ्रूटफुल होगा, मतलब आपको भक्ति में और उच्च स्तर पर बढ़ाएगा। चलिए हम वैराग्य को समझते हैं, जो कि डिटैचमेंट है। डिटैचमेंट का मतलब ये होता है आप में प्रेम नहीं रहे, डिटैच होना है आपको। वैराग, किसी चीज़ में राग ना रहे, सांसारिक चीज़ों में राग ना रहे। जो आपकी गाड़ी है, जो आपका बैंक बैलेंस है, जो आपके कपड़े हैं, जो घर है, लग्जीरियस लाइफ है, है ना, जो भी आपकी दिनचर्या में आपकी जो भौतिक जगत की चीज़ें हैं उनसे डिटैच होना है। मतलब कोई चीज़ छूट रही है, छूट जाने दीजिए, है ना, डिटैच हो रही है, डिटैच हो जाने दीजिए ऑटोमेटिक। आपको मतलब उसमें अपनी आसक्ति, अटैचमेंट नहीं रखना है, ये डिटैचमेंट को लाना है अपने अंदर। कोई भी चीज़ जा रही है और कोई चीज़ है तो भी आपको डिटैच होना है, मतलब वो एक सिंपल ऐसी पड़ी है तो पड़ी रहने दीजिए, आपको उसमें प्रेम नहीं करना है, राग नहीं करना है, प्रेम नहीं करना है। जैसे हम प्रेम कर लेते हैं ना अपनी बाइक से, कार से, है ना, बिल्डिंग, घर, है ना, इन सबसे, तो इनको आपको डिटैच करना है। और जो पूरा समय आपको कहाँ लगाना है, भक्ति में, भजन में, सुमरन कीर्तन में। तो ऑटोमेटिक आप डिटैचमेंट के मोड पर आ जाएंगे। आपका अटैचमेंट प्रभु की भक्ति साहित्य में होगा, सत्संग में होगा, नाम सुमरन कीर्तन भजन में होगा। तो आपका जहाँ पर भी संसार में मन है, मोह में, माया में, है ना जी, भौतिक जगत की चीज़ों में, तो वहाँ से टोटल डिटैच हो जाएगा। तो आप कोशिश करें और नाम जाप आप कर ही रहे हैं तो आपको प्रभु भी सहायता करेंगे यहाँ पे डिटैचमेंट होने के लिए। नेक्स्ट है हमारा कर्तव्य और फ्यूचर प्लान्स। देखिए, कर्तव्य जो भी आप है वो आप करें। गृहस्थ में आपके जो भी कर्तव्य हैं, स्टडी में है, स्टूडेंट लाइफ है तो आप कर्तव्य करें, स्टडी करें, कुछ भी चीज़ आपको छोड़ना नहीं है। पहली बात, जहाँ पर जो है आप वो ही करें, स्टडी कर रहे हैं स्टडी करें, जॉब कर रहे हैं जो कर रहे हैं आप वो सब करें, साथ में भक्ति को ऐड करना है, है ना, और आवश्यकता अनुसार जीवन को लाना है अपने आप को। और दूसरा, फ्यूचर्स के प्लान्स छोड़ दीजिए, बिल्कुल छोड़ दीजिए कल की जी पर, कल्कि भगवान महाराज के ऊपर। फ्यूचर्स की जो भी चीज़ें कल क्या होना है वो छोड़ दीजिए, परसों क्या है, पाँच साल बाद ये गोल्स है, सब सब छोड़ दीजिए, सब छोड़ दीजिए, प्रभु के ऊपर पूरे लिव it कर दीजिए, प्रभु के ऊपर पूरे समर्पित कर दीजिए, है ना। और जो भी आपके कर्तव्य हैं दिनचर्या में जिसके प्रति, जहाँ पर भी आपका समर्पण है, जॉब में, घर में, गृहस्थ में, जहाँ पर भी आप अपने पर्टिकुलरली सभी कर्तव्य को करें। स्टडी है तो स्टडी करें, पढ़ाई करें, सब कुछ करें, है ना। साथ में भक्ति को इंक्लूड करके भक्ति को ऐड ऑन करें और साथ में भक्ति की सफ़र यात्रा को शुरू कर दें और इसको थोड़ा ज़्यादा लाएं और बाकी संसार की जितनी गतिविधियाँ उनको धीरे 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 समापन की ओर लाएं। बिल्कुल यही है सर्वोत्तम दिनचर्या कल्कि भक्त का, जो कि अब होने वाला है और आने वाला है, क्योंकि जो आने वाला समय है वो वैसे भी क्या बताएं हम। बाकी जय श्री कल्कि नारायण। नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट है वो है दिनचर्या में अपने आप को हल्का करें। हल्का करें मतलब तन और मन और धन से आप अपने आप को हल्का करें। कैसे? जो आपके धन है ना, तो जैसे कोई भी महंगी चीज़ है कुछ भी, तो आप उसको बेच दें और जो जो आपको पैसा आ रहा है उसको धर्म के काम में लगाएं। आप हनुमान चालीसा खरीद के बंटवा दें, जो Kalki Mahamantra के स्टिकर्स हैं इनको प्रिंट आउट करके बंटवा दें। जो भी आपको मंत्र है, जो भी आपको चालीसा है, मतलब जो धर्म के लिए आप अपना पैसा और आप अपनी जो चीज़ें हैं वो लगाएं। तो जैसे आपके पास कोई भी महंगा से महंगा कोई चीज़ है, कुछ ऐसा है, उसको आप बेच के जो आपके पास पैसा आता है ना, उसको आप धर्म के कार्य में लगाएं। सुमरन में, कीर्तन में, भजन में, है ना, नाम जाप में, कुछ पोस्टर्स आप छपवा दें, कुछ फ्लैक्स छपवा दें। जो आपके मंदिर हैं इर्द गिर्द पचास, दस, पंद्रह मंदिर, उनको आप टारगेट करें, वहाँ पे हनुमान चालीसा प्रिंट आउट करके चिपकवा दें। Kalki Mahamantra आप जय कल्कि जय जगतपते पद्मापति जय रमापते, जो फ्लैक्स आप बनवाएंगे उसके नीचे Kalki Mahamantra लिखवा के आप चिपकवा दें। क्योंकि जो है जो सब कुछ चीज़ आपके पास, जो महंगी से महंगी, सब पानी होने वाली है, सब कचरा होने वाली है, सब माटी मोल होने वाली है। बिल्कुल बिल्कुल जी। तो जो भी आपके पास है उसको जल्द से जल्द बेच दें, जितनी भी महंगी चीज़ें हैं, और उससे जो पैसा आता है आप बिल्कुल बढ़ चढ़ के धर्म पर लगाएं। जैसा कि मैंने आपको बताया है ना, जो अच्छे अच्छे भगवान की फ़ोटोज़ हैं वो दस पंद्रह मंदिर टारगेट करके वहाँ पे लगवाएं, चालीसाएँ लगवाएं, मंत्र लगवाएं, शिव स्तुति लगवाएं, है ना, कल्कि भगवान की जो आपको अच्छा लगता हो, राम जी की, कृष्ण जी की, कल्कि नारायण की, भोलेनाथ की, जगदम्बा की, माता वैष्णो देवी की, जो भी आपको जो लिटरेचर जो अच्छा लगता है, मंत्र, चालीसा, है ना, मंगल पाठ, कुछ भी, तो आप उसको प्रिंट आउट करके चिपकवाएं। तो ये क्या कर रहे हैं आप, ये धर्म की स्थापना कर रहे हैं, ये धर्म की लहर, धर्म की जो चीज़ें वो प्रवाहित कर रहे हैं, इससे लोगों में जागृति होगी। तो आपका अपना जो पैसा है वो सद्मार्ग पर और सदाचार और एक जागृति, अवेकनिंग के ऊपर काम कर रहे हैं। आप अपना मन लगा रहे हैं और तन लगा रहे हैं और धन लगा रहे हैं। तो इसको आप ज़्यादा से ज़्यादा करें तो आपका भी मन लगेगा भक्ति में, सुमरन में, कीर्तन में, भगवान की आस्था में, और बाकी जो लोग हैं वो भी प्रेरित होंगे ये सब चीज़ें देख के। तो जितना ज़्यादा हो आप वहाँ प्रसाद भी बंटवा सकते हैं मंदिर में, है ना, छोटा वोटा, या संडे को, संडे कल्कि भगवान का दिन रहता है, या अपने सोमवार को या मंगलवार को छोटे रूप में बच्चों को, बच्चों को हनुमान चालीसा बंटवा दें, Kalki Mahamantra, या आप उनको माला खरीद के भगवान की माला उनको भेंट कर दें। तो जो आपका पैसा है वो धर्म के कार्य में अगर आप कर रहे हैं तो भगवान आपका सब कुछ नोट कर रहे हैं और वहाँ पर आपका हर चीज़ लिखा जा रहा है और आपके लिए फिर जो चीज़ें हैं वो आसान हो जाएंगी जितना ज़्यादा आप धर्म का काम करेंगे। लास्ट में जो हमारा समर्पण प्रार्थना है प्रभु के लिए, क्योंकि दिनचर्या में जो भी हमने शुभ काम किया है, शुभ कर्म किया है, भगवान का भजन, भक्ति, सुमरन, कीर्तन और जो भी हमने सद्मार्ग पर और धर्म की स्थापना के लिए कुछ भी अच्छा काम किया है बाहर तौर पर और आंतरिक तौर पर, तो उन सबको भगवान के चरणों में समर्पण करना है और भगवान को एक प्रार्थना करनी है। ये एक प्रार्थना है छोटी और एक बड़ी है, तो आप सुनिए ध्यान से और उसको आप पालन करें और उसको श्रवण करें और उसको सीख लें और ये आपको प्रतिदिन शाम को सोने से पहले आपको करनी है, ठीक है। हे श्री कल्कि भगवान महाराज, आपने जो अत्यंत कृपा करके, असीम कृपा करके अपने सर्वोत्तम महामंत्र का जाप करवाया है, सुमरन करवाया है, कीर्तन करवाया है, भजन करवाया है, भक्ति करवाई है, गुणगान करवाया है, पुकार करवाई है, आराधना करवाई है, पूजा पाठ करवाया है, सत्संग करवाया है, जो भी शुभ कर्म करवाया है, जो भी आगे शुभ कर्म करवाएंगे, उन सब का संपूर्ण फल आपके कमल रूपी श्री चरणों में सादर समर्पित है। इसे आप अपने काम में लीजिए। सतयुग सहित प्रकट होने के नाथ, कलयुग की माया शीघ्र अतिशीघ्र समाप्त करके महासतयुग सहित प्रकट होकर राज सिंहासन पर विराजमान हो जाइए। सत्य सनातन धर्म की स्थापना करके गौ ब्राह्मणों, पृथ्वी माता, साधु संतों की रक्षा कीजिए। यहाँ पर आप इतना बोल सकते हैं, ये आपकी पहली प्रार्थना हो गई। और जो बड़ी है वो इसी के आगे आप बोल सकते हैं कंटिन्यू फ्लो में। हे नाथ, जितने भी आपके भक्त हैं उनकी मन बुद्धि वाणी को अपनी ओर लगा लीजिए और उनसे अपना काम लीजिए और उनको ऐसी दृष्टि दीजिए जिससे वो निर्भय होकर जीते जी आपका काम कर सकें। हमें सद्बुद्धि दीजिए, शुद्ध बुद्धि, शुद्ध वाणी दीजिए, हमें शुद्ध दृष्टि दीजिए, हमें कलयुग की मोहिनी माया से बचा लीजिए, हमें कलयुग एवं उसकी परिवार की वंशावली से बचा लीजिए। हे नाथ, हम आपकी शरण में हैं, हमें अपना बना लीजिए। बोलो बोलो श्री कल्कि भगवान महाराज की जय, गुरुवर बाल मुकुंद जी महाराज की जय, गुरुवर लक्ष्मी नारायण जी महाराज की जय, वैष्णो देवी महारानी मैया की जय। ये आपको प्रार्थना करना है, समर्पण हो गया प्रभु के चरणों में, हमने सब कुछ समर्पण कर दिया। तो इसमें आपका अहंकार का भाव नहीं आएगा, आप में जो भी विकार उत्पन्न होते हैं वो नहीं आएंगे, क्योंकि आपने सब कुछ प्रभु को समर्पण कर दिया और वही करा रहे हैं और वही आपको सामर्थ्य, शक्ति, एनर्जी दे रहे हैं करने के लिए और प्रेरणा दे रहे हैं। तो ये आपने उनको समर्पण कर दिया। और चूँकि कलयुग है ना, जो कली राक्षस है अभी युग का, तो उसको सौ में से दस परसेंट चला जाता है हमारा भक्ति का फल, अगर हम ये प्रार्थना नहीं करते हैं तो। और अगर हम ये प्रार्थना कर देते हैं तो हमारा सौ परसेंट कल्कि भगवान के चरणों में भक्ति का फल चला जाता है, कली को कुछ नहीं आता है, ठीक है, कली को कुछ नहीं आता है। और अगर हम प्रार्थना ही करेंगे तो सनातन धर्म के अकॉर्डिंग कली को दस परसेंट चला जाएगा। तो आपको प्रार्थना ज़रूर करना है प्रतिदिन, तो सौ परसेंट कल्कि भगवान के चरणों में चला जाएगा। और यहाँ पर कल्कि भगवान नहीं बोलना तो आप बोल सकते हो हे हनुमान जी भगवान, हे शिव शंकर भोले भगवान, हे जगदम्बा। और फिर आप जो प्रार्थना है पीछे की पूरी आपको करनी है। लेकिन हर एक व्यक्ति को प्रार्थना तो पूरी करनी है, क्योंकि ये जो हमने समर्पण कर दिया तो प्रार्थना, क्योंकि हमने प्रार्थना करी तो प्रार्थना में बहुत शक्ति होती है कलयुग में, कलिकाल में। तो प्रार्थना क्योंकि अपन ने किए तो वो हमारा उच्चारण निकल गया और वो जो तरंग है वो अपने वातावरण में फैल गई। तो ये एक सबूत हो जाता है एक तौर पर। तो ये आपको प्रभु को समर्पण करना है प्रतिदिन। चलिए आज के लिए इतना ही। यही हमारा दिनचर्या होना चाहिए और खूब सारा नाम जाप करें। जय कल्कि जय जगतपते पद्मापति जय रमापते। प्रभु को हमको मिलजुल कर प्रकट करना है और समय बहुत ही क्या बताएं अब हमको, जितनी हमारी ज़्यादा पुकार होगी, सुमरन होगा, कीर्तन होगा, भजन होगा, भक्ति होगी, संकीर्तन होगा, नाम जाप होगा, आराधना होगी, पूजा पाठ होगा, उससे प्रभु बहुत जल्दी समय को खींचेंगे। और समय खिंच रहा है और समय बहुत ही खिंच चुका है, समझो 98% पूरा समय खिंच चुका है। जो 2% बचा है वो आज की वीडियो देखने के बाद आप लोग प्रयास करें और आप अभ्यास करें और अपने आप को इसी आदत में डालें जो हमने अभी दिनचर्या बनाया है। ठीक है, आज के लिए इतना ही। जय श्री कल्कि भगवान महाराज की।